राज्यमें अपराद की घटनाओं में इजाफा हो रहा है चोरी की घटनाइ भी सामने आ रहे हैं नागपुर में एक व्यक्ति द्वारा अपनी प्रेमिका पर पैसल उटाने के लिए दो पहिया बाहन चोरी का मामला साम्ने आया है प्रेमिका और गांजा पर खर्च करने के लिए वाइक चोरी करने के आरोप में एक नाबाली और उसके साथ ही को गिरफतार किया गया है वाडी पुलीस ने है कारवाई की है एक आरोपी का नाम रमजान उर्फ मुनीर इक्राम अंसारी है उससे और उसके नाबालिक साथी से पुष्टाश की जा रही है आरूपियों के पास से दो लाख रुपे मुल्य के साथ दो पहिया वाहन जब किये गए है वाड़ी पुलीस चोरी की जांश कर रही थी इसे दोरान नाबाली को संदीक धालत में ये गाड़ी छोड़ते हुए दिखा गया इसके बाद पुलीस ने जांश की और सिस्रीवी की मदद से नाबाली को ट्रेस कर लिया